एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहता था एक मेहनती लड़का जिसका नाम रमन था। रमन को बचपन से ही पढ़ाई का बहुत शौक था। वह हमेशा किताबों में खोया रहता था और नए नए ज्ञान अर्जित करने के लिए हमेशा उत्सुक रहता था। रमन के माता-पिता को भी रमन का पढ़ाई से प्यार पता था। वह अक्सर रमन को पढ़ाई करने के लिए प्रोत्साहित करते थे और उसे बताते थे कि पढ़ाई ही उसकी सफलता की कुंजी है। रमन स्कूल में हमेशा सबसे मेधावी छात्रों में से एक था। वह हर विषय में अच्छे नंबर लाता था और शिक्षकों का प्रिय छात्र था। रमन का सपना था कि वह एक बड़ा वैज्ञानिक बने। वह चाहता था कि वह दुनिया के लिए कुछ नया कर सके और लोगों की भलाई में मदद कर सके। रमन जानता था कि अपने सपने को पूरा करने के लिए उसे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। वह हर दिन घंटों तक पढ़ाई करता था और नए नए प्रयोग करता था। फिर एक दिन रमन को एक बड़ी प्रतियोगिता में भाग लेने का मौका मिला। यह प्रतियोगिता बहुत कठिन थी, लेकिन रमन ने।